हलो आज है 3rd January और आज ही सोड़े में हम बात करने जा रहे हैं JP Associate Limited जाई प्रकास Associate Limited जिसको हम JP Associate के नाम से भी जानते हैं पैनी स्टॉक हुआ करता था यह लेकिन अभी अगर हम देखे तो पिश्रक कुछ दिनों से एक बड़ी रहली की तरफ के शेर आगे बढ़ रहा है और इतना ही नहीं इंटर्नली भी अगर हम यहां पर देखने जाए कंपनी को लेकर तो बहुत सारी ऐसी चीजे चल रही है जिसके बारे में जानना जरूरी भी है तो हाल फिदार में जब यह शेयर आठ रपैसे भी कम प्राइस पर अविलेबल है और एक बहुत बड़ी रही दिखा चुका है तो क्या खरिदारी करना सही रही है कि नहीं उसके वारे में इस वोडियो में हम बात चीज़ चरेंगे लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज अभी इस सब्सक्राइब बहुत बहुत सारे वीडियों से जो को काफी करेंगे उसके साथ अगर आपने अभी तक मेरी टेलेगराम को भी सब्सक्राइब ना किया हो तो उसको भी सब्सक्राइब करना मत बूलेगा लिंक आपको डिस्कूशन बिल जाएगा तो बात करते हैं जेपी असोशेट लिमिटेट के बारे में जिसका शेयर जो है साथ आई शेयर 6 रुपे से भी नीचे गया लिए उसके बाद फिर से एक बड़ी रैली की तरफ आगे बढ़ा है एक साल में 280 परसंट से भी जादा का ग्रोथ है आप देख सकते हैं कि एक रुपए के आधसपास ट्रेड गुआ करदा का तेजी आई फिर प्रॉफिट यह तो पिछले दस साल का अगर मैं आपको इसका चार्ट दिखा हूं जेपी का तो दस साल का जो चार्ट है उसमें अब 92 परसंट की गिरावट है 108 रुपे के लिए तूटकर नीच आया है और देखिए ऐसे पहली बार नहीं है कि एक सड़न तेजी यहां पर देखने को मिल रही है और काफी ज़्यादा पंट्रोवर्शी में भी यह शेयर रहा है क्योंके जेपी हम सब जानते है कि नौइडा में काफी सारे जो फ्लैट्स बनने थे उन नहीं बने हैं और इनहीं के चलते काफी जादा देखते भी यह शेयर था यहां पर आप देख सकते हैं कि रही है और बड़े-बड़े एफाइस के द्वारा खरिचारी हो रही है आदिके प्रमोटर की होल्डिंग 38.61 परसंट और उनकी जो होल्डिंग के वह चार नहीं है एक एफाइस के पास पहले कुछ भी नहीं खा जून में अब 1.47 परसंट की होल्डिंग आ चुकी है म्यूचल फंड ने अपनी होल्डिंग को मेंटेन रखा है 0.02 परसंट इंशॉनस कम्नी को 1.74 परसंट की होल्डिंग है और यह श्यार में तब हमें जब जब ज़्यादा तेज़ी देखने को मिली थी जब NIC में एक बहुत बड़ी होल्डिंग यहाँ पर खरीगी थी की यह पुरानी होल्डिंग है यहाँ पर इंजी रिजूल इनवेश्टर होल्डिंग 46.21 परसंट के आसपास देखने को मेल रगी है जे-पी के बारे में अगर हम बात करने जाए जे-पी इस जोशेट के बारे में अगर हम बाति खर देखने की पर्ड़ सेनावी के रखाने उसके अलाव जो सबसे बहतर और सबसे मुझे जो चीज देखने को मिल रही है वो यह है कि यहाँ पर आप देखे इंसाइडर ट्रेडिंग जो है उसमें इस डिसंबर महिने में बहुत बड़ी खरीतारी हुई है इंसाइडर ट्रेडर्स के द्वारा बहुत बड़ी खरीतारी हुई है छे रुपे 31 पैसे पर आप देखे शेर में 5 लाग शेर खरीदे गए है प्रमोटर ग्रूप के द्वारा उर्वशी को बर ठीक है यह इंसाइडर ट्रेडिंग 5 लाग शेर खरीदे हैं तकरीबन 6 रुपे 31 पैसे के पर उपर और यह डेट है 11 डिसमबर की ठीक है उसके अलावा देखे 2 डिसमबर को जब शेर 4 रुपे 75 पैसे के उपर ट्रेड कर दा था तब 1 लाग 5 लाग शेर खरीदे गए थे प्रमोटर ग्रूप के द्वारा उसके अलावा आप देखे 3 डिसमबर को जब शेर 4 रुपे के उपर था तब प्रमोटर ग्रूप के द्वारा 3 लाग 10 हजार शेर खरीदे गए थे तो यहाँ पर यह है कि भाई आप प्रमोटर जो है वो दीरे दीरे खरीदारी कर रहे है यहाँ पर और डिसमबर महिने में और बड़ी खरीदारी हमें यहाँ पर देखने को मिल रही है तो आकिर ऐसा क्या हो रहा इस कंपनी में कि प्रमोटर काफ़ ज़ादा यहाँ पर पॉजिटिव दिख रहे है और दुबारा से कंपनी को जिन्दा करने की कोशिश में कर रहे है रेवन्यूस की अगर हम बात करने जाए तो डेफिनिटी देवन्यूस के आप देखने को मिलेंगी अभी साथ सो सांट करोर का रेवन्यूस सब्टेंबर क्वार्टर में आया था है इनका मार्च में 307 करोट उससे पहले 265 करोट तक के नुकसान हम यहां पर देख चुके है अगर बात को देफिनिटी इनके पास काफी बड़ा अगर हम करें तो इनके पास काफी जादा जमीने भी अभी भी है इनके पास मैटल भी काफी जादा अच्छे रेखने को मिल रहे है तो अगर हम लेखने जाए तो अच्छा खासा पैसा अभी भी मतलब जो इसकी वैल्यू है वो चीज़ अभी भी है लेकिन देख तक यहां पर यह है कि कंपणी के उपर धर्जा भी बहुत आता है मैनेजमेंट के त्वरण कुछ यह स्टैप्स लिए जा रहे हैं की जिससे दुबारा इस कंपणी को जिंदा किया सके लेकिननेों के तुछ सेपte काफि लmaster reps जा रहे लेकिन यहां पर आपको जो ग्राफ है इसी तरीके से देखने को मिलेगा वह बड़ी रैली आएगी ढूंखेंगी भी गिरावटाइगी और यहां से आठ ना रुपे के ओपर कहुचने के पार दुपारा से गिरावट आपको देखने को मिलेगी जो दुबारा इसको साथ रुपए तक लाके भी छोड़ जाएगी तो इस तरी के एक हम मुझे लगता है कि यहां पर प्राइस चार्ट जो आपको देखने को मिल सकता है तो जेपी के बारे में अगर मैं यहां पर बात करो तो फ्रेश वाइंग अगर माने कि आपको 500 शर्ट खरीदे तो पहले 100 शर्ट खरी सकते हो यहां पर अगर दुबारा जब प्रॉफिट बॉकिंग शुरू हो तब आप यहां पर और 100-100 शर्ट की कॉंटिटी एड कर सकते हो तो कभी भी यहां पर इतनी बड़ी कॉंटिटी मतलगा है कि आप फज 1000 शर्ट खरीदे हैं तो ऐसी गलती मत करो यहां पर टुक्रों में खरीदानी करो छोटी कॉंटिटी यहां पर एड करो जितना आपका रिस्क ले सकते हो मानने कि अगर आपके पास एक लाग रुपय है तो यहां पर आपको दो-तीन हजार रुपे से जादा करिवेश नहीं क करना चाहिए तो अगर मैं किसा दू कंपनी फंडमेंटली स्ट्रॉंग नहीं है और कभी भी तेज यहां गिरावार यहां पर आने की संभावना भी है और सारी के सारी चीज़ेशन है वह मैनेजमेंट की पॉजिटिव कमेंटरी के उपर डिपेंडेंट है लेकिन देखने कि जेपी अभी भी अगर हम देखे तो उतना रिस्प्रेक्टेट ग्रूप नहीं माना जा रहा है तो इसलिए जादा बड़ा निवेश करने की सला रहे हैं कि छोटा सा निवेश अगर आप चाहों जब टोपड़ों में यहां पर कर सकते हो तो वीडियो को यहीं पर अंड क